सुप्रभात बच्चों, स्वागत है आपका आज की हिंदी क्लास में। और आज हम हिंदी में क्या सीखने वाले हैं? आज हम हिंदी में सीखेंगे विलोम शब्द। अब आप मुझसे पूछोगे, मैम विलोम शब्द होते क्या हैं? तो आइए आपको बताते हैं कि विलोम शब्द क्या होते हैं। किसी शब्द का विपरीत या उल्टा अर्थ देने वाले शब्दों को विलोम शब्द कहते हैं। ठीक है बच्चों, विपरीत शब्द, विलोम शब्द यानी कि ऑपोजिट्स। किसी भी शब्द का जो उल्टा अर्थ बताएं, उल्टा अर्थ दें, ऐसे शब्दों को विलोम शब्द, विपरीत शब्द या ऑपोजिट वर्ड्स कहते हैं। ठीक है, और अब हम जानेंगे कुछ ऐसे शब्द और उनके विलोम। ओके, चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। इधर, उधर, उधर, इधर। अपना, पराया, पराया, अपना। पास, दूर, दूर, पास। असली, नकली, नकली, असली। कम, अधिक, अधिक, कम। हार, जीत, जीत, हार। आशा, निराशा, निराशा, आशा। खुशबू, बदबू, बदबू, खुशबू। खुश, उदास, उदास, खुश। बूढ़ा, जवान, जवान, बूढ़ा। सच, झूठ, झूठ, सच। सुख, दुख, दुख, सुख। आसान, कठिन, कठिन, आसान। भीतर, बाहर, बाहर, भीतर। आए, गए, गए, आए। गीला, सूखा, सूखा, गीला। ऊपर, नीचे, नीचे, ऊपर। लाभ, हानि, हानि, लाभ।
सुबह शाम शाम सुबह। एक अनेक अनेक एक। तो बच्चों, हमने देखा कि ये दोनों ही शब्द एक दूसरे के विलोम हैं, विपरीत हैं, यानी कि पहला शब्द दूसरे का और दूसरा शब्द पहले का विलोम है। ठीक है, अब आपने क्या करना है ये भी डिस्कस कर लेते हैं। अब आपने इन सभी शब्दों को, सभी विलोम शब्दों को एक एक करके अच्छी हैंडराइटिंग में अपनी नोटबुक में राइट करना है। फिर हर एक शब्द और उसके विलोम अर्थ देने वाले शब्द को उसके साथ पढ़ना है। ठीक है बेटा, पहले आप ये वो पढ़ोगे, वीडियो देखोगे, शब्दों को पढ़ोगे, फिर नोटबुक में राइट करोगे, उसके बाद फिर से एक साथ सभी शब्दों को रीड करना है। Okay, thank you kids.